दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग UP GIC lecturer का एक्सपेक्टेड आंसर की क्या है वो देखने जा रहे हैं। जो लोग भी हमारे चैनल से जुड़े हुए थे और तैयारी कर रहे थे, निश्चित रूप से उनको इस परीक्षा में भी लगभग 20 प्रश्न हमारे 7 से 8 वीडियो से मिला करके मिले हैं। आइए सबसे पहले हम लोग सामान्य अध्ययन के 40 प्रश्नों को देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, हड़प्पीय पुरास्थल बनावली किस नदी पर स्थित है? इसका आंसर बी सही है, घग्गर। इसी को सरस्वती नदी के नाम से भी जानते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, बाणभट्ट ने हर्षचरित में किस मौर्यकालीन शासक का उल्लेख किया है? इसका ऑप्शन बी सही है, बृहद्रथ। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से दिल्ली के किस सुल्तान ने अमानवीय दंड देना बंद कर दिया था? इसका ऑप्शन सी सही है, फिरोज शाह तुगलक ने बंद कर दिया था। क्वेश्चन नंबर 4, वह कौन सा प्रथम मुगल बादशाह था जो अंग्रेजों का पेंशन भोगी बना? यानी अंग्रेजों से सबसे पहले कौन सा मुगल शासक पेंशन लेना शुरू किया? इसका ऑप्शन बी सही है, शाह आलम। पांचवा प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में सम्मिलित होने के लिए सुभाष चंद्र बोस को किसने प्रेरित किया? इसका ऑप्शन डी सही है, चितरंजन दास और एम के गांधी। नेक्स्ट प्रश्न है, 1829 में अंग्रेजों के विरुद्ध खासी जनजाति विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? इसका ऑप्शन ए सही है, तिरोत सिंह ने किया था। सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पीय पुरास्थल उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं है? इसका ऑप्शन बी सही है, देसलपुर। आठवां प्रश्न है, कन्नौज पर महमूद गजनवी के आक्रमण के समय वहां का शासक कौन था? ऑप्शन ए सही है, राज्यपाल वहां का शासक था। अगला प्रश्न देखते हैं, मध्यकाल में उत्तर प्रदेश के किस जनपद को शिक्षा का केंद्र होने के कारण सिराजे हिंद कहा जाता था? Option C Jaunpur. दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित गुप्तकालीन मंदिरों में कौन सा उत्तर प्रदेश में अवस्थित है? इसका ऑप्शन डी सही है, देवगढ़ का दशावतार मंदिर। ग्यारहवां प्रश्न है, आरबीआई द्वारा कितने बैंकों पर जुलाई 2021 में नियमों के उल्लंघन के लिए जुर्माना लगाया गया? ऑप्शन ए सही है, 14 बैंकों पर। बारहवां प्रश्न है, जीएसटी परिषद का अध्यक्ष कौन है? इसका ऑप्शन बी सही है, केंद्रीय वित्त मंत्री। मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी चल रहा हूं ताकि कम समय में प्रश्नों को कवर किया जा सके। तेरहवां प्रश्न देखते हैं, असमानता वायरस वैश्विक रिपोर्ट प्रकाशित की गई। इसका ऑप्शन ए सही है, ऑक्सफैम के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना शुरू की गई थी, किस सन में शुरू की गई थी? इसका ऑप्शन ए सही है, 2014 में। पंद्रहवां प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत निर्माण योजना का संघटक नहीं है? इसका ऑप्शन सी सही है, ग्रामीण उद्योग। सोलहवां प्रश्न है, वर्ष 2021-22 के संघीय बजट प्रस्ताव छह स्तंभों पर आधारित है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उसमें सम्मिलित नहीं है? इसका ऑप्शन बी सही है, गांवों की अर्थव्यवस्था का सुदृढ़ीकरण। सत्रहवां प्रश्न देख लेते हैं, भारत में म्यूचुअल फंड को निम्नलिखित में से किस संस्था के द्वारा विनियमित किया जाता है? बहुत साधारण प्रश्न है ये, इसका ऑप्शन बी सही है, सेबी। अठारहवां प्रश्न देख लेते हैं, बैंकों में उपभोक्ता सेवाओं में सुधार का सुझाव देने के लिए निम्नलिखित में से किस समिति का गठन किया गया था? ऑप्शन सी सही है, गोईपोरिया समिति। उन्नीसवां प्रश्न है, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में उत्तर प्रदेश का कितना भौगोलिक प्रतिशत है? इसका ऑप्शन ए सही है, सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत। बीसवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर मार्च 2020 को राज्य के जीडीपी और प्रति व्यक्ति आय के मामले में शीर्ष स्थान पर है? ऑप्शन बी सही है, नोएडा। इक्कीसवां प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का प्रमुख उद्योग नहीं है? सीमेंट, चीनी, कपड़ा, ऑटोमोबाइल। तो इसका ऑप्शन डी सही है, ऑटोमोबाइल। निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य नहीं है? यह बाईसवां प्रश्न है, इसका ऑप्शन डी सही है, जैता। तेईसवां प्रश्न देख लेते हैं, बारहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन था? इसका ऑप्शन बी सही है, सी रंगराजन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ राज्य दिया है, दूसरे तरफ राज्यसभा में सीटों की संख्या दिया हुआ है। इसका ऑप्शन ए सही है, असम। इसका छः दिया है, जबकि इसमें राज्यसभा में सीटों की संख्या इसकी कितनी है? सात है, इसलिए ऑप्शन ए सही है। पच्चीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का कौन सा अनुच्छेद राज्य को निर्देशित करता है कि वे उद्योगों के प्रबंधन में कामगारों की सहभागिता सुनिश्चित करें? इसका ऑप्शन ए सही है, तिरालीस ए। अगला प्रश्न देखते हैं, उत्तर प्रदेश में विधान परिषद वित्त विधेयक को कितने दिन विलंबित कर सकती है? बहुत साधारण प्रश्न है ये भी, इसका आंसर बी सही है, चौदह दिन तक। सत्ताईसवां प्रश्न है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत उत्तर प्रदेश में महाधिवक्ता की नियुक्ति होती है?
इसका ऑप्शन ए सही है, अनुच्छेद 165 के तहत। अगला प्रश्न, मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में 22वें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा निम्नलिखित की सिफारिशों के अनुसार जोड़ा गया है। इसका ऑप्शन सी सही है, स्वर्ण सिंह समिति के आधार पर। उनतीसवां प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित प्रश्नों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? इसका ऑप्शन डी सही होगा, गडरवारा आंध्र प्रदेश, ये सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न है, इसमें एक तरफ खनिज दिया हुआ है, दूसरे तरफ खदान खान क्षेत्र दिया हुआ है, किससे संबंधित है, इसको मैच कराना है। ये हमारा खनिज संसाधन पे जो वीडियो अभी हाल ही में एक हफ्ता के अंदर ही अपलोड किया हूँ उसमें से ये प्रश्न आया हुआ है। इसका ऑप्शन बी सही है, आप मिलान कर लेंगे, यदि मैं बताने लगा तो काफ़ी समय लगेगा, लंबा वीडियो बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किस देश से होकर भूमध्य रेखा नहीं गुजरती है? इसका ऑप्शन डी है, जाम्बिया। मैंने कर्क रेखा, मकर रेखा और विषुवत रेखा पे जो वीडियो बनाया है उसको जिस जिन लोगों ने भी देखा है उनका ये प्रश्न सही होगा। बहुत मज़ेदार ट्रिक के माध्यम से उसको मैंने बताया भी है। अगला प्रश्न देखते हैं, उत्तर प्रदेश में मयूर संरक्षण केंद्र निम्नलिखित में से किस स्थान या जनपद में स्थित है? इसका आंसर बी सही है, मथुरा। 33 क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश की कौन सी अनुसूचित जनजाति वाराणसी जनपद में नहीं पाई जाती है? ये थोड़ा सा डाउटफुल है, फिर भी हमारे हिसाब से इसका आंसर सी होना चाहिए, फिर भी मैं कंफर्म नहीं हूँ इसका। 34 देख लेते हैं, पारिस्थितिकीय तंत्र की अवधारणा प्रथम बार दी गई, किसके द्वारा दी गई? एजी टांसले के द्वारा। ऑप्शन सी सही है इसका। ये भी जो है कंसेप्ट पे जो मेरा वीडियो है उससे संबंधित है ये। निम्नलिखित में से कौन सी फसल लवण सहिष्णु है? इसका ऑप्शन ए सही है, खरबूजा। 36 क्वेश्चन है, खड़ी फसल की कटाई करने से पहले अगली फसल की बुआई करना कहलाता है। इसका ऑप्शन डी सही है, रिले खेती। ठीक है, रिले क्रॉपिंग होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में मोटे अनाज वाली फसलें उगाई जाती हैं? इसका ऑप्शन बी सही है, निचले क्षेत्र में। 38 क्वेश्चन देखिए, सौर ऊर्जा का कारण है। ऑप्शन ए इसका सही है, संलयन प्रक्रिया यानी कि फ्यूजन रिएक्शन होगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विलुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। इसमें सामने सामने के जो पड़ रहे हैं बॉक्स उसको मल्टीप्लाई कर देंगे 3 से और उसमें 2 को आप प्लस कर देंगे तो आपका क्वेश्चन मार्क वाला बॉक्स मिल जाएगा। यानी कि 6 को 3 से मल्टीप्लाई कर दीजिए और उसमें जो आ रहा है उसको आप प्लस 2 कर दीजिए, आपका आंसर होगा सी 20।
अगला प्रश्न है, शब्दों के विषम युग्म को चुनिए। इसमें मृत्यु से क्या प्राप्त होगा? रोग प्राप्त होगा। अंगूर से शराब तो मिलता है पता है, दूध से मक्खन बनाया जा सकता है, पानी से ऑक्सीजन भी बनाया जा सकता है, मृत्यु से रोग नहीं पैदा किया जा सकता है, रोग से मृत्यु होता है। इसलिए हमारे हिसाब से इसका ऑप्शन ए सही होना चाहिए। फिर भी फाइनल आंसर की के समय तक इसका इंतजार कर लीजिएगा, लेकिन मेरे हिसाब से इसका आंसर ए होना चाहिए। अब हम लोग भूगोल से संबंधित प्रश्नों को देख लेते हैं। इसमें पहला ही प्रश्न जो 41 नंबर पे दिया हुआ है, निम्नलिखित में से किस विद्वान का यह मत था कि भूगोल और इतिहास गैर समान जुड़वा हैं? दोस्तों मैं इसका उत्तर बताने में असमर्थ हूँ, अभी पहला ही प्रश्न मैं नहीं बता पाया, घबराइए नहीं, आगे सारे प्रश्न आपको मैं बताऊंगा। बयालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित पुस्तकों में से किसके लेखक अरब भूगोलवेत्ता अलबरूनी नहीं है? जो लोग भी हमारा बुक पे बनाया गया, जो पुस्तकों से संबंधित जो मेरा बुक वीडियो है उसको देखे हैं, वो इसको आसानी से कर लिए होंगे। इसमें ऑप्शन बी सही है, किताबुल काफ़ी, ये संबंधित नहीं है। 43 देखिए, क्षेत्रीय नवाचार प्रसरण मॉडल के प्रणेता निम्नलिखित में से कौन है? जो मेरा थियरी पे बनाया हुआ जो वीडियो है उसको देखे होंगे, उनका ये सही होगा। इसका ऑप्शन डी सही है, टी हैगरस्टैंड। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस भूगोलवेत्ता ने यह प्रस्तावित किया है कि सभी इतिहास का भौगोलिक रूप में तथा सभी भूगोल का ऐतिहासिक रूप में अध्ययन किया जाना चाहिए? इसका ऑप्शन ए सही है, हेरोडोटस। ये मेरा जो विगत परीक्षाओं से संबंधित जो सीरीज Aap ki taiyari meri jimmedari में चला रहा था, उसका पार्ट एट आप देखेंगे, सेवन या एट, उसमें आपको ये मिल जाएगा। पैंतालीसवां प्रश्न देखते हैं, एक तरफ पुस्तक दिया हुआ है और दूसरे तरफ लेखक दिया गया है, और इसमें से पूछा गया कौन सुमेलित नहीं है, ये भी मेरे पुस्तक से संबंधित जो वीडियो है उसमें दिया गया है। इसका ऑप्शन डी सही होगा। जियोग्राफिया जेनरलिस, ये कांट द्वारा नहीं लिखा गया है, वारेनियस द्वारा लिखा गया है, इसलिए डी ऑप्शन सही होगा। 46 देखिए, निम्नलिखित में से किस जर्मन भूगोलवेत्ता ने भौतिक भूगोल के क्षेत्र में योगदान किया है? इसका ऑप्शन डी सही है, ऑस्कर पैसेल। फोर्टी सेवेंथ क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? एक तरफ संकल्पना दिया है और दूसरे तरफ इसके प्रतिपादक दिया हुआ है, तो ये भी मेरे थियरी वाले वीडियो से ये भी मैच करेगा, लेकिन इसमें दो ही आ रहा है, थोड़ा सा कन्फ्यूजन इसमें है, लेकिन मेरे हिसाब से इसका ऑप्शन डी सही होना चाहिए। यदि डी नहीं है तो सी फिर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं 48, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा उनमें से कौन सा सही है, सही उत्तर नीचे दिए गए कूट से चुनिए। टालमी का पहला इसमें दिया गया, टालमी का मत था कि प्रमुख याम्योत्तर बरमूडा द्वीप से होकर गुजरती है। पहला ऑप्शन मित्रों गलत है इसका।
पहला तो गलत है, कंफर्म है, क्योंकि कनारी इन्होंने बताया था कि कनारी से होकर के प्राइम मेरिडियन जो है वो गुजरती है, तो यहाँ पे दे रहा है ये बरमुडा द्वीप, तो ये गलत हो गया। दूसरे के बारे में मैं कंफर्म नहीं हूँ, इसलिए मैं इसका आंसर अभी नहीं बता पा रहा हूँ। अगला प्रश्न देखते हैं। एक्सेप्शनलिज्म इन जियोग्राफी नामक लेख को भौगोलिक चिंतन में एक निर्णायक मोड़ सिद्ध हुआ, जो भी है इसके लेखक कौन है ये पूछना चाह रहा है। तो एफ के शेफर हैं, ये भी मेरे थियरी वाले में मैं दिया हूँ इसको, आप देखेंगे तो वहाँ मिल जाएगा। निम्नलिखित में से किस विद्वान को प्रमुख रूप से आचार परक भूगोल के विकास का श्रेय जाता है? ये भी जो मेरा सिद्धांत से संबंधित वीडियो है उसमें दिया गया है। इसका ऑप्शन सी सही है, डब्ल्यू किर्क। अगला प्रश्न देखते हैं। भूगोल को पृथ्वी पटल के विभिन्नतापूर्ण स्वरूप का यथार्थ, क्रमबद्ध एवं तर्कसंगत वर्णन और व्याख्या के रूप में किसने परिभाषित किया है? इसका आंसर ए सही है, रिचर्ड हार्टशोर्न ने इस परिभाषा को दिया था। 52 क्वेश्चन देख लीजिए। प्रसिद्ध पुस्तक पोस्ट मॉडर्न कंडीशन को किसने लिखा है? इसका ऑप्शन ए सही है, जीन फ्रैंकोइस लियोटार्ड ने इसको। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में सबसे ऊंचा बादल कौन सा है? इसका ऑप्शन ए सही है, पच्छाब यानी साइरस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरमट्टन पवनों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है और उसको आपको कूट में से चयनित करना है। यह एक उत्तरी पूर्वी पवन है, ये पहला सही है। यह मई और जून के महीने के दौरान पश्चिमी अफ्रीका में बहती है, दूसरा गलत है। ये मई और जून में नहीं, नवंबर से मार्च के बीच में ये चलती है। तो इस तरह से इसका ऑप्शन ए सही होगा। 55 क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन तापमान प्रतिलोमन का प्रकार नहीं है? मेरे हिसाब से इसका आंसर सी सी होना चाहिए, अक्षांशीय प्रतिलोमन। फिर भी मैं कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन मेरा मानना है कि सी होना चाहिए। 56 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कोरियालिस प्रभाव का कारण है? ये आपका टीजीटी या पीजीटी में भी प्रश्न आया हुआ था अभी। इसका ऑप्शन ए सही है, केवल अपनी धुरी पर पृथ्वी का घूमना, ये ऑप्शन इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमेलित कीजिए। एक तरफ पवन दिया हुआ है और दूसरे तरफ क्षेत्र दिया हुआ है। इसका ऑप्शन बी सही है, आप मिला लीजिएगा इसको। 58 क्वेश्चन है, सर्वाधिक पार्थिव ऊष्मा के विकिरण के कारण निम्नलिखित में से किसे पृथ्वी की विकिरण खिड़की कहा जाता है? इसका ऑप्शन ए सही है, ऊंची पहाड़ियां और पर्वतों को विकिरण खिड़की कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भूमध्यसागरीय जलवायु के प्रभाव में नहीं है? इसका ऑप्शन सी सही होगा, वेनेजुएला। बाकी सभी भूमध्यसागरीय जलवायु पाई जाती है सभी जगहों पे। साठवां प्रश्न देख लीजिए, जलवायु के वर्गीकरण से संबंधित कोपेन की पद्धति को कहा जाता है। ऑप्शन डी सही है, अनुभवात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कथन दिया है, कारण दिया है, कह रहा है इसमें से कौन सही है। तो दोनों गोलार्धों के 60 डिग्री से 65 डिग्री अक्षांशों के निम्न वायुदाब पेटियां होती हैं। ठीक है, निम्न वायुदाब पेटी पाई जाती है, सही है ये। निम्न दाब क्षेत्र भूमि पर नहीं बल्कि महासागरों पर अस्थायी होते हैं, तो हमें लगता है ये दोनों सही है, इसलिए बी इसका आंसर होना चाहिए। फिर भी थोड़ा कंफ्यूजन जरूर है मुझे। 62 क्वेश्चन देखिए, क्षोभ मंडल में ऊंचाई बढ़ने पर सामान्य ताप ह्रास दर है 6.5 डिग्री सेल्सियस प्रति हजार मीटर, यानी ऑप्शन सी सही है इसका। निम्नलिखित में से कौन सा स्थलमंडल को वर्णित करता है? इसका ऑप्शन सी सही है। इसमें भूपटल यानी कि क्रस्ट और अपर मेंटल दोनों सम्मिलित होता है। ठीक है, ऑप्शन सी सही है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने सर्वप्रथम यूरोप, अफ्रीका व अमेरिका के साथ होने की संभावना व्यक्त की थी? इसका ऑप्शन ए सही होना चाहिए, अल्फ्रेड वेगनर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संरचनात्मक सोपान बेंच का निर्माण निम्नलिखित में से किस क्रिया के द्वारा होता है? इसका ऑप्शन बी सही है, नदी घाटी में क्षैतिज रूप से व्यवस्थित कठोर और मुलायम चट्टानों का असमान अपरदन के द्वारा इसका होता है। 66 देखिए, निम्नलिखित पठारों में से किसे अंतर पर्वतीय पठार माना जाता है? इसका ऑप्शन सी सही है, तिब्बत का पठार। अगला प्रश्न है, एक तरफ भू आकृति दिया है, दूसरे तरफ आपका अपरदन के कौन से कारक द्वारा ये निर्मित हुए हैं, तो इसको आप मैच करा लीजिएगा। इसका ऑप्शन है सी, सी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक प्लेट विवर्तनिक सिद्धांत का आधार नहीं है? इसका ऑप्शन सी सही होना चाहिए मेरे हिसाब से। सी नहीं हुआ तो फिर जो है अब देखना पड़ेगा, लेकिन हमारे हिसाब से अभी सी सही होना चाहिए। सिक्सटी नाइन्थ क्वेश्चन देखिए, हिमानीकृत प्रदेश में उल्टी नौका के समान किसकी आकृति होती है मित्रों? ड्रमलिन की, यानी ऑप्शन बी सही है इसका। सत्तरवां प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। तो सही उत्तर इसमें क्या है? क्रस्ट की निचली परत के नीचे भूकंपीय तरंगों के वेग में क्रमिक वृद्धि होती है, निश्चित रूप से वृद्धि होती है, तो फर्स्ट सही हो गया। क्रस्ट की निचली परत की चट्टानों का औसत घनत्व क्रस्ट की ऊपरी परत से अधिक होता है, घनत्व अधिक होता है, इसीलिए भूकंपीय तरंगों का वेग भी अधिक होता है, तो दूसरा भी सही है। अब ऑप्शन से हम देखते हैं तो इसका ऑप्शन ऑप्शन बी, इसमें फर्स्ट और सेकंड सही है। ठीक है, अब इकहत्तरवां प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन भूमिगत जल के अपरदन से निर्मित स्थलाकृति नहीं है? इसका ऑप्शन सी सही है, बाकी सभी भूमिगत जल द्वारा निर्मित होती हैं। सेवेंटी टू प्रश्न है, एक तरफ ज्वालामुखी पर्वत दिया हुआ है और दूसरे तरफ देश दिया हुआ है, इसको आप मैच करा लेंगे। इसका सही आंसर है बी, ऑप्शन बी। ठीक है, अब सेवेंटी थ्री देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत ज्वार भाटा की उत्पत्ति से संबंधित नहीं है? ये भी मेरा थियोरी वाला जो वीडियो है उससे आया हुआ है, तो इसका ऑप्शन डी सही है। यह है हिमनद नियंत्रण सिद्धांत, ये इससे संबंधित नहीं है, ज्वार भाटा से संबंधित। अगला प्रश्न देखते हैं, मेघ अस्थिरता सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? इसका ऑप्शन सी सही है, बर्गरान और फंडिसेन ने इसको संबंधित है इससे। सेवेंटी फिफ्थ देख लेते हैं, केप वर्डे एक द्वीप समूह है जो कि अवस्थित है, इसका ऑप्शन बी सही है, अटलांटिक महासागर में। अगला प्रश्न है, कौन सी समुद्री धारा गर्म समुद्री धारा है? तो इसका स्पष्ट आंसर है ऑप्शन बी, ब्राजील धारा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थोड़ा सा प्रिंट जरूर धुंधला है लेकिन मैं पढ़ के बता देता हूँ। निम्नलिखित सागरों का पश्चिम से पूर्व सही क्रम है, इसका ऑप्शन डी सही है। सबसे पश्चिम में भूमध्य सागर, फिर काला सागर, फिर कैस्पियन सागर, फिर अरल सागर पड़ता है। ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रवाल भित्तियों के विकास के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही उत्तर कथनों के नीचे दिए गए कूट से चुनिए। पहला है इसमें, प्रवाल मुख्यतः उष्णकटिबंधीय महासागर एवं सागर में बनते हैं, सही है। दूसरा, प्रवाल गहरे महासागर गहरे सागरों में नहीं पाए जाते हैं, वे समुद्र तल के नीचे साठ से सत्तर मीटर तक की गहराई तक पाए जाते हैं, ये भी सही है। तीसरा इसका है सत्ताईस से तीस प्रति हजार इसमें है महासागरीय लवणता मूंगा जंतु की वृद्धि के लिए अनुकूल होता है, बिल्कुल सही है। इस तरह से इसका ऑप्शन डी सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं सेवेंटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा कारक लवणता को नियंत्रित नहीं करता है? इसका ऑप्शन सी सही है, तट संरचना। वर्षण से भी ज़्यादा बारिश हो गया लवणता घट जाएगी, वाष्पीकरण से लवणता बढ़ जाएगी, नदी जल प्रवाह है तो वहाँ लवणता घट जाएगी। इस तरह से ऑप्शन सी सही है। अब हम लोग अस्सी नंबर का प्रश्न देखते हैं। इस इसमें राष्ट्रीय उद्यान दिया है, उसकी अवस्थिति दे रहा है, इसको आप लोग मैच करा लेंगे। इसका ऑप्शन बी सही है। ठीक है, आगे देखते हैं।
ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक के लेखक कौन है? इसका ऑप्शन सी सही है, चार्ल्स डार्विन। ये भी मेरे किताब वाला जो वीडियो है उसको देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम इकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया था? इसका ऑप्शन बी सही है, अर्नेस्ट हैकेल ने किया था। ये वर्ड से संबंधित जो वीडियो बनाया है सात आठ मिनट का, उसमें ये आपको मिल जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा प्रभाव ओजोन के क्षयीकरण से संबंधित नहीं है? इसका ऑप्शन ए सही होगा, वर्षा की मात्रा व मिट्टी की नमी में वृद्धि, ये सही नहीं है क्षरण से संबंधित। अगला प्रश्न है, वायु प्रदूषण का निम्नलिखित में से किस रोग पर प्रभाव नहीं पड़ता है? तो इसमें प्रभाव पड़ता है किन पर, किन पर देख लेते हैं। स्नायु तंत्र, बहरापन और चिड़चिड़ापन, ये तीनों वायु प्रदूषण से का इन पर प्रभाव पड़ता है। ए जो है जल द्वारा पेचिस, ठीक है ना, ये इसका आंसर सही होगा, पेचिस, इसको ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सर्वाधिक जैव विविधता समृद्ध क्षेत्र है। इसका ऑप्शन ए सही है, कई बार परीक्षा में पूछा गया, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। 86 देखिए, प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र में निम्न पोषण स्तर के जीवों के आहार ऊर्जा का उच्च पोषण स्तर के जीवों में स्थानांतरण के क्रम को कहते हैं। इसका आंसर ए सही होगा, आहार श्रृंखला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक तरफ देश दिया है, दूसरे तरफ स्थानांतरणशील कृषि का नाम दिया है, कह रहा कौन सुमेलित नहीं है, तो इसका ऑप्शन सी सही है, श्रीलंका। यहाँ तुंगिया दिया है, जबकि श्रीलंका में स्थानांतरणशील कृषि को चेन्ना कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, एक तरफ जलप्रपात दिया है और दूसरे तरफ देश दिया है, कह रहा है सुमेलित इसको करना है आपको, तो इसका ऑप्शन बी सही है, ठीक है, इसका ऑप्शन बी सही है, आप लोग मैच करा लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के दो शीर्ष अग्रणी टीन उत्पादक देश हैं। इसका ऑप्शन सी सही है, चीन एवं इंडोनेशिया। नब्बेवा प्रश्न देख लेते हैं हम लोग, निम्नलिखित में से कौन सा संभाव्य संसाधन भारत में अधिक विकसित नहीं है? दोस्तों इसका भी उत्तर हमें पता नहीं है, इसका आप लोग कहीं और से देख लेंगे या आंसर की तक इंतजार कर लीजिए। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से शहर डेन्यूब नदी के किनारे स्थित नहीं है? देखिए दोस्तों, इसमें चार दिया गया है और जो कूट दे रहा है उसमें दो को एक साथ मैच कराया हुआ है। इसमें बुडापेस्ट, बेलग्रेड और बुखारेस्ट ये तीनों डेन्यूब नदी के किनारे स्थित हैं। केवल बर्लिन ही ऐसा है जो डेन्यूब नदी के किनारे स्थित नहीं है। इस तरह से इसका कोई भी ऑप्शन सही नहीं बैठ रहा है। इस तरह से ये क्वेश्चन आपका निश्चित रूप से आयोग द्वारा हटा दिया जाएगा, गलत है ये, क्योंकि ऑप्शन सही नहीं दिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने चट्टान चक्र की अवधारणा प्रस्तुत की? इसका ऑप्शन सी सही है, जेम्स हटन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित प्रक्रियाओं में से कौन सी एक अनुक्रमिक प्रक्रिया है? ठीक है, अनुक्रमिक शब्द नहीं समझ में आ रहा है तो ग्रेडेशनल प्रोसेस इसे अंग्रेजी से समझ लीजिए यहाँ से। इसका ऑप्शन डी सही है। इसमें क्या है, ऊंचे स्थल को काट छाट करके समतलीकरण की ये प्रक्रिया है, इसी को ग्रेडेशनल प्रोसेस कहते हैं। तो इसके लिए ऑप्शन डी सही है, अपरदन। अगला प्रश्न देखते हैं, संपूर्ण पृथ्वी एक इकाई है जिसके विभिन्न भाग एक दूसरे से अंतर संबंधित है। यह तथ्य निम्नलिखित में से किस विचारधारा को प्रकट करता है? इसका ऑप्शन डी सही होना चाहिए, पार्थिव एकता का सिद्धांत, इसका ऑप्शन सही होना चाहिए। पंचानवेवां प्रश्न देखिए, एक तरफ बंदरगाह दिया है, दूसरे तरफ स्थान दिया है, इसको मैच करा करके लिखना है। तो इसका ऑप्शन ए सही है। आप लोग मैच करा लेंगे इसको रोक करके, पाज करके। ठीक है, मैं आगे चलता हूँ, लेट नहीं करना चाहता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक पर्वत श्रेणी काला सागर और कैस्पियन सागर के बीच स्थित है? इसका ऑप्शन सी सही है, काकेशस पर्वत। नेक्स्ट क्वेश्चन, जावा द्वीप निम्नलिखित में से किस विवर्तनिक प्लेट में स्थित है? इसका ऑप्शन ए सही होगा, यूरेशियन प्लेट का ये हिस्सा दिखाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 98, फिलीपींस के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कौन से कथन सही है? इसमें पहला, इसमें 7000 से अधिक द्वीप शामिल हैं, बिल्कुल 7000 से अधिक द्वीप आते हैं फिलीपींस के अंतर्गत। और फिलीपींस एशिया का एकमात्र ईसाई राष्ट्र है, ये भी सही है। इस तरह से इसका ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्षेत्रफल के आधार पर संयुक्त अरब अमीरात में सबसे बड़ा अमीरात निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इसका ऑप्शन बी सही है, दुबई। यदि ये इन तीनों का क्षेत्रफल आप जोड़ देंगे तो दुबई से कम ही है अभी। इस तरह से इसका ऑप्शन बी सही है। अगला प्रश्न, सौवां प्रश्न देखते हैं, पोलर फ्लीइंग बल निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? इसका ऑप्शन डी सही है, पृथ्वी का घूर्णन, रोटेशन ऑफ द अर्थ, ये इसका आंसर है। अगला प्रश्न, एक तरफ देश दिया हुआ है और दूसरे तरफ राजधानी दी हुई है और इसको मैच करा करके आपको कूट से सही आंसर निकालना है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, आप लोग इसको भी मैच करा लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक तरफ संकल्पना दिया गया है, दूसरे तरफ उस संकल्पना को किसने दिया है, किस विद्वान ने, उसको आपको मैच करा के कूट से चयनित करना है। ये भी मेरा जो वीडियो थियरी वाला है उससे रिलेटेड ये प्रश्न आया हुआ है।
आप लोग मेरा ज़रूर से जो बुक्स है, थियरी है, वर्ड्स है, ये सब जो खनिज संसाधन है, उन सब वीडियो को ज़रूर से आप देखिए, हर परीक्षाओं में उससे आएंगे। और मेरा जो उद्देश्य है कि एक साल के अंदर पीजीटी और टीजीटी से संबंधित जो इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, जितने क्वेश्चन आते हैं उसको डालना है और उसके लिए मैं प्रयासरत हूँ। अगले बार जब भी आप टीजीटी पीजीटी की परीक्षा देंगे तो मैं इतना कहना चाहता हूँ कि आप मेरे वीडियो के माध्यम से ही आप किसी भी परीक्षा में कट ऑफ तो पार कर ही जाएंगे, इतना मैं बनाऊंगा। आइए देखते हैं इसको। तो इसका ऑप्शन ए सही है, इसको आप मैच करा लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस ज्वालामुखी उद्गार के दौरान प्रतिशत में अधिकतम मात्रा में निकलती है? तो इसका ऑप्शन डी सही है, जलवाष्प। ये सिक्सटी टू नाइन्टी परसेंट पाया जाता है। एक सौ चार देखिए, वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में आसियान की स्थापना निम्नलिखित में से किस देश में हुई थी? इसका ऑप्शन ए सही है, बैंकॉक थाईलैंड में हुई थी। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, दो हज़ार एक की जनगणना के अनुसार पूछ रहा है कि किस जिले का लिंगानुपात उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक था? तो इसका ऑप्शन डी सही है, आजमगढ़ का। अगला प्रश्न, गोदावरी नदी पर पोचमपाद बांध, इसको कह रहा है कि किस नाम से जाना जाता है पोचमपाद बांध को, जो परियोजना है? तो इसका ऑप्शन डी सही है, श्री राम सागर परियोजना। मित्रों, मुझे अफसोस है कि मैं बांध से संबंधित वीडियो बना रहा हूं और ये जल्दी ही मैं देने वाला हूं, थोड़ा लापरवाही हो गया, उसमें ये पड़ा हुआ है। यदि मैं डाला होता तो जिसका भी गलत हुआ होगा ये सही हो जाता। उससे संबंधित आपको वीडियो जल्द ही मिलने वाला है। एक सौ सातवां प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी झील स्वेज नहर के मार्ग में नहीं पाई जाती है? तो इसका ऑप्शन बी सही है, तुर्काना झील। इसे ही रुडोल्फ झील के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा सही है ये बताना है आपको। तो इसका ऑप्शन ए सही है, पच्छाद में हिम क्रिस्टलों से बनते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य गंगा बेसिन का हिस्सा नहीं है? इसमें थोड़ा सा डाउट हुआ है हमें। इसका ऑप्शन वैसे मेरे हिसाब से सिक्किम होना चाहिए, लेकिन वहाँ से तीस्ता आती है तो ये घाघरा को जोड़ के लेगा तो फिर सिक्किम आ जाएगा। यदि छत्तीसगढ़ को देखते हैं तो नेट पे देखने पर दिखा रहा लगभग डेढ़ प्रतिशत जो है क्षेत्रफल छत्तीसगढ़ का छत्तीसगढ़ का आपका गंगा बेसिन के अंतर्गत आता है, इसलिए थोड़ा सा डाउटफुल है। वैसे मेरे हिसाब से सिक्किम होना चाहिए, यदि ये नहीं होगा तो छत्तीसगढ़ होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, दो हज़ार बीस इक्कीस के दौरान निम्नलिखित में से देश युग में भारत के कृषि उत्पादों के सबसे बड़े बाजार थे।
इसका ऑप्शन ए सही होना चाहिए, कंफर्म नहीं हूँ फिर भी मुझे आशा है कि ये सही होगा, संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालय में भारत का उच्च ऊंचाई वाला अनुसंधान केंद्र हिमांश निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? इसका आंसर सी सही है, स्पीति। ठीक है, स्पीति हिमाचल प्रदेश में पड़ता है, ये इसका ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित राज्यों का वन आच्छादित क्षेत्र, इसको कह रहा है कि अवरोही क्रम में यानी घटते क्रम में आपको अरेंज करना है इसको, तो इसका ऑप्शन बी सही है। सबसे ज़्यादा जो परसेंटेज के हिसाब से है वो थर्ड यानी मिजोरम, उसके बाद सेकेंड अरुणाचल प्रदेश, उसके बाद फर्स्ट मेघालय का नंबर आता है और चौथे स्थान पर आपका है मणिपुर। इस तरह से ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोपेन के वर्गीकरण के अनुसार भारत में एएस प्रकार की जलवायु कहाँ पाई जाती है? ये भी मैं बताया था कि एएस प्रकार की जलवायु आप देखिएगा, जहाँ भी मैं इसकी व्याख्या किया था, जो Aap ki taiyari meri jimmedari वाले में था, उसमें बताया था कि इम्पॉर्टेंट है, इसको ज़रूर से देखना है। कोपेन और उसमें आपको थानथवेट का वर्गीकरण मैंने बताया था, तो देखिए यहाँ पे आ गया, तो इसका ऑप्शन सी सही है, कोरोमंडल तट पर। ये भी देखिए प्रिंट सही नहीं है, फिर भी मैं पढ़ के बताता हूँ आपको। एक सौ चौदहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से तेल क्षेत्र इराक में स्थित नहीं है? तो इसका ऑप्शन सी सही है, यानी कि दो नंबर पे मारून जो दिया गया है ये ईरान में है, और घावर या धावर जो दिया गया है वो सऊदी अरब में पड़ता है। इस तरह से ऑप्शन सी सही है। एक सौ पंद्रहवां देखिए, निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक बंदरगाह है? इसमें भी डाउट है, वैसे इसका ऑप्शन डी सही होना चाहिए, मोगादिशु सोमालिया का। यदि ये नहीं होता है तो बी इसका ऑप्शन सही होगा, आबिदजान जो आइवरी कोस्ट में पड़ता है, इन्हीं दोनों में से, लेकिन ऑप्शन डी जो लोग लगाए होंगे वो संभवतः सही होना चाहिए। निम्नलिखित देशों में से कौन स्थल से घिरा हुआ नहीं है? तो इसका ऑप्शन डी सही है, अंगोला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इसका ऑप्शन सी सही होगा, पहला और तीसरा, यानी कि तांबा चित्रदुर्ग में वाला ऑप्शन सुमेलित नहीं है, और तीसरा जो है मैग्नीज भीलवाड़ा से संबंधित नहीं है, बाकी ये दोनों संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक तरफ तेल शोधनशाला दिया है और भारत के राज्य दिया गया है, तो आप इसको यदि मैच कराएंगे तो मिनरल्स वाला जो मैं वीडियो बनाया हूँ खनिज संसाधन वाला, उसको जो लोग देखे होंगे तो ये आपका सही होता।
तो इसका ऑप्शन बी सही है। अगला प्रश्न देखिए, एक तरफ जलप्रपात दिया है, दूसरे तरफ उसकी अवस्थिति दिया गया है। इस तरह से इसका ऑप्शन ए सही है। इसको भी आप लोग पाँच करके मैच करा लीजिए, ए का कौन सा कैसे है। मैं आगे बढ़ता हूँ। अंतिम प्रश्न है, उत्तर से दक्षिण की ओर कश्मीर हिमालय पर्वत श्रृंखला का सही क्रम है। इसका आंसर बी सही है। इसके लिए मैं जब तैयारी करता था तो एक फार्मूला बनाया था, ये एक आध परीक्षाओं में पहले भी पूछा जा चुका है। इसका फार्मूला मैं बनाया था, कालजा पीर, का से काराकोरम, ल से काल, ल से लद्दाख, आ जा से जास्कर और कालजा पीर से पीर पंजाल। तो ऐसे ये याद रहता है हमेशा उत्तर से दक्षिण की तरफ। इसका ऑप्शन बी सही है। दोस्तों, यदि कहीं इसमें प्रश्न में त्रुटि हो या दिक्कत हो या मुझसे गलती हुई हो तो आप कमेंट के माध्यम से जिसको सही सटीक आंसर मिल जाए, मेरा जो छूटा हुआ प्रश्न है तो उसको आप कमेंट के माध्यम से डालेंगे ताकि और लोग भी उसका आंसर जान सकें। यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहें तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक अवश्य करेंगे। धन्यवाद।